Redmi Note 4 के लिए Lineage OS 20 का न्यू अपडेट आ गया है और इस अपडेट के अंदर में कुछ चेंजेस देखने को मिले हैं। बाकी बैटरी बैकअप, गेम प्ले कैसा है, उन सभी चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ। और काफ़ी टाइम से आपको बता रहा हूँ कि Android 13 के रोम्स में अगर आप देखोगे तो Lineage OS 20 जो है काफ़ी अच्छा रोम देखने को मिल जाता है। फिलहाल इस बिल्ड में चेंज किया हुआ है, उनके बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बनी रहेगा। जैसा कि यहाँ पे Lineage OS 20 का ये 20 फरवरी 2023 का बिल्ड Android 13 का सिक्योरिटी पैच अपडेटेड है, फरवरी 2023 के मिल जाती है। हालांकि कर्नल जेडलोस का ही मिलता है, लेकिन पिछले और इस वर्जन के हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पे मेरे हिसाब से तो अपडेटेड नहीं, बट चेंज लॉग पे बताया गया है कि अपडेट किया गया है। एंड नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर में यहाँ पे जो है हॉटस्पॉट अच्छे से काम करता है, हॉटस्पॉट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर कनेक्टेड डिवाइसेस की भी बात करें, कनेक्शन प्रेफरेंसेस के अंदर यहाँ कास्ट की तो बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। और ऐप्स के अंदर में यहाँ पे जो है हालांकि आपका जो गेम स्पेस है इसमें अब आपको कॉल मोड ऐड किया गया, जिसमें आप यहाँ पे ऑटो आंसर या ऑटो रिजेक्ट का ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हो गेम के टाइम पे। तो ये न्यू देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। हालांकि इसके लॉन्चर के अंदर भी थोड़ा बहुत चेंजेस हुए हैं, आइकन में कोई चेंज नहीं मिलता, लेकिन होम स्क्रीन वाले पे यहाँ पे जो है हॉट सीट बैकग्राउंड के नीचे बैकग्राउंड ओपेसिटी का ऑप्शन न्यू ऐड किया गया। साथ साथ गूगल सर्च पे अब म्यूजिक का भी यहाँ पे सर्च का मिल जाता है, जो कि यहाँ पे आइकन देखने को मिलेगा। और इसका जो बैकग्राउंड है डॉक का, उसका भी जो है यहाँ पे ओपेसिटी आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर पाओगे, बट मेरे हिसाब से डिफ़ॉल्ट जो सेट है वही रहने देना, बढ़ाने पे काफ़ी बेकार सा लगता है, तो इसलिए डिफ़ॉल्ट ही इसको यहाँ पे बैकग्राउंड ओपेसिटी जो हॉट सीट बैकग्राउंड के लिए दिया गया है तो इसको आप डिफ़ॉल्ट ही रहने दो तो ज़्यादा बेटर है। और अब यहाँ पे अगर बात करें ऐप ड्रॉअर की तो इसमें कोई चेंज नहीं है। वहीं यहाँ पे रिसेंट में जो है सेटिंग में कोई चेंज नहीं है, बट रिसेंट आपका रीडिज़ाइन है। पहले टेक्स्ट लिखा हुआ रहता था और अब यहाँ पे आइकन देखने को मिल जाता है। पहले स्क्रीनशॉट क्लियर ऑल इस तरह लिखा हुआ रहता था, लेकिन अभी आइकन देखने को मिल जाएगा, तो ये थोड़ा सा चेंज हुआ है। एंड मिसलेनियस में कोई फ़र्क यहाँ पे नहीं पड़ता, मिसलेनियस सेम ही है। और नोटिफिकेशन में उसे आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा। नोटिफिकेशन की जो सेटिंग्स पहले मिलती थी वही सभी सेटिंग्स देखने को अभी भी मिल जाती है। और उसी तरीके से बैटरी भी पूरी तरीके से सेम ही है, तो बैटरी के भी सेटिंग्स के मामले में कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, सेटिंग बिल्कुल सेम टू सेम रहेगी। लेकिन अगर हम बैटरी बैकअप की बात करें तो 2 our 50% brightness पर वीडियो प्ले करने के बाद 89% मिला है, पिछले में 86 था, यानी कि बैटरी ज़रूर यहाँ पे थोड़ी सी इंप्रूव हुई है। साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर में यहाँ पे अगर हम नीचे आते हैं तो इसमें हालांकि डायरेक्ट साउंड ये सब काम कर रहा है, लेकिन यहाँ कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। डिस्प्ले के अंदर लॉक स्क्रीन में अब आपको पल्स देखने को मिलेगा, तो ये पल्स जो है इस अपडेट के अंदर न्यू देखने को मिल जाता, न्यू ऐड हुआ इस अपडेट में। और फिर यहाँ पे कोई चेंज नहीं है यहाँ पे भी, और बाहर भी सब कुछ पहले जैसा मिल जाएगा, बाहर भी कोई चेंज नहीं मिलता। और वॉलपेपर स्टाइल में अब यहाँ पे एक चेंज आपको मिलेगा कि यहाँ पे अब डिफ़ॉल्ट जो वॉलपेपर वाले सिर्फ शो करता था, यहाँ पे अब जो भी आप चेंज करोगे वो वॉलपेपर प्रीव्यू पे यहाँ पे देखने को मिलेगा। पहले सिर्फ डिफ़ॉल्ट ही शो कर रहा था, तो इसको फिक्स किया गया है।
बट यहाँ पे और कोई चेंज नहीं होगा। वॉलपेपर जो यूज़ करो डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। सिक्योरिटी के अंदर भी उसे कोई चेंज नहीं, सिर्फ फिंगरप्रिंट ही मिलता है। और ये रोम इनक्रिप्टेड आता है, मैं डिक्रिप्ट करके इंस्टॉल किया हूँ, तो दोनों इंस्टॉलेशन डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, इनक्रिप्टेड का भी और डिक्रिप्टेड का भी, तो आप देख लेना। बाकी सिक्योरिटी के सेटिंग में कहीं पे भी कोई चेंज नहीं हुआ है और फिंगरप्रिंट बिल्कुल रिस्पॉन्स काफ़ी तगड़ा इसका मिलता है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा रहने वाला है, सिक्योरिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। और फिर यहाँ पे अगर हम सिस्टम में जाते हैं तो इसके अंदर बटन में अगर हम नेविगेशन बार को इनेबल करते हैं तो इसको इनेबल करने के बाद ही जेस्चर में हमारा सिस्टम नेविगेशन शो करता है, तो यहाँ से आप यूज़ कर पाओगे। हालांकि साथ में हार्ड बटन का यूज़ नहीं कर सकते, बट सेटिंग में इसके अंदर कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, तो जेस्चर वाला पूरा सेक्शन आपका पहले वाला ही रहेगा और बटन के भी कहीं पर भी सेटिंग में कोई चेंज नहीं हुआ है। स्टेटस बार के अंदर भी वैसे आपको यहाँ पे कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा, पूरा सेम है। और ये जेस्चर की भी सेटिंग्स पूरी तरीके से सेम है, इसके अंदर भी इस अपडेट में कोई चेंज हमें देखने को नहीं मिलता, नीचे अपडेटर मिल जाएगा। और अब यहाँ पे बात करते हैं क्विक सेटिंग्स के बारे में, तो यहाँ पे क्विक सेटिंग में इंटरनेट वाले पे आपको हॉटस्पॉट मिल जाता है, बट ब्लूटूथ का भी नॉर्मल ही टाइल देखने को मिलता है। लेकिन हाँ, यहाँ पे टाइल्स में कुछ टाइल न्यू ऐड हुए हैं ज़रूर इस अपडेट में। लास्ट में आप देखोगे तो यहाँ पे साउंड सर्च न्यू ऐड हुआ है और लैंग्वेज का, तो दो टाइल न्यू भी इसके अंदर ऐड हुए हैं। हालांकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग सेम रहेगी, फुल रिकॉर्डिंग की जो सेटिंग्स है यहाँ पे मिल जाती है फुल सेटिंग्स। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग से कोई भी एनिमेशन में हालांकि इतना कुछ खास फर्क नहीं पड़ने वाला, काफ़ी लाइट सही लग रहा था, जिससे कुछ खास मेरे सबसे फ़र्क नहीं पड़ने वाला। और वॉल्यूम पैनल सेम आता है, वॉल्यूम पैनल में कुछ भी चेंज नहीं है। ऐप ओपनिंग भी इसकी काफ़ी अच्छी रहती है, फास्ट है तो स्मूथ आपको मिल जाती है। थोड़ा डिले ज़रूर मिलता है कुछ एप्लीकेशन पे, बट आपको एनिमेशन काफ़ी स्मूथ मिल जाता है और फास्ट भी जल्दी से जो रिस्पॉन्स है टच का वो आपका काफ़ी अच्छा मिलता है। एंड यहाँ पे प्ले स्टोर सर्टिफाइड रहेगा, सेफ्टी नेट को लेकर के कोई दिक्कत नहीं है, बैंकिंग ऐप विदाउट रूट अच्छे से यूज़ कर पाओगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। कैमरा अभी भी अपर्चर ही आता है, बाकी GK manually install करना होगा। ऑडियो इफेक्ट्स अभी भी काम नहीं कर रहा है। और बात करें यहाँ पे FM की तो अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और गैलरी अभी भी नॉर्मल ही इसके अंदर मिलती है। अगर आप यहाँ पे गूगल फोटो इंस्टॉल करते हो तो उसके अंदर अनलिमिटेड स्टोरेज अभी भी हमें देखने को नहीं मिलता है। और ओके गूगल का बग अभी भी यहाँ पे मिल जाता है। बाकी डिफ़ॉल्ट एक म्यूज़िक प्लेयर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये एप्लीकेशन ज़्यादातर सिमिलर ही रहेंगे। और कॉलिंग के अंदर वोल्टी काम कर रहा है, कैरियर वीडियो कॉल का बग है और प्रॉक्सिमिटी सेंसर वो हालांकि अच्छे से काम कर रहा है, उसमें दिक्कत नहीं है। कॉल रिकॉर्डिंग भी अच्छे से काम कर रहा है, ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग भी सेटिंग में मिल जाता है। और इसके अंदर ब्लूटूथ डिवाइस, मीडिया कॉलिंग दोनों के अंदर काम कर रहा है, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। एंटूटू स्कोर 1,22,735 है और पिछले में 1,21,000 था, यानी स्कोर में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा है। और गेम स्पेस जो इसके अंदर आता है वो भी बिल्कुल सेम रहेगा। गेम स्पेस के अंदर में भी हमें यहाँ पे कोई चेंज देखने को नहीं मिलता, पूरा का पूरा सेम ही रहने वाला है। और ग्राफिक जो बाय डिफॉल्ट अनलॉक आती थी वही सेम ग्राफिक अनलॉक रहेगी। ग्राफिक में भी कुछ एक्स्ट्रा अनलॉक नहीं हुआ, जो पहले अनलॉक हुआ करता था गेम में वही सब कुछ रहेगा। और स्मूथ एंड हाई पे ही मैं यहाँ पे इसके अंदर खेल रहा हूँ। और Android 13 Rom के हिसाब से अगर हम देखें तो गेमिंग हालांकि इसके अंदर हमें अच्छी ही मिल जाती है, पहले भी अच्छी थी और अभी भी इसकी गेमिंग परफॉर्मेंस आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी और एनिमेशन के मामले में भी काफ़ी अच्छा था। Android 13 Rom अगर आपको यूज़ करना है तो Lineage OS 20 Rom जो है यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। और इस बार जो है वहाँ पे जो चेंज लॉग दिया गया, जो बिल्ड रिलीज किया गया इस बार, वहाँ पे इस बार जो है Final Release भी लिखा गया है। मे भी ये जो है लास्ट बिल्ड भी हो सकता है मेरे हिसाब से मेंटेनेंस की तरफ से। तो यहाँ पे Final Release भी लिखा हुआ था। तब आगे देखते हैं, अगर अपडेट आएगा तो मैं रिव्यू कर दूंगा। फिलहाल यहाँ पे इतने ही चेंज हमें देखने को इस बिल्ड के अंदर फिलहाल मिलते हैं। और रोम काफ़ी अच्छा है, जिनको यूज़ करना होगा डेली लाइफ के लिए तो Note 4 के लिए Android 13 पे Lineage OS काफ़ी अच्छा बिल्ड ये रहेगा। तो फिलहाल आज की वीडियो इतना ही, और वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.